आज का ये वीडियो है pitbull versus bear. Comparison करते हैं कि किसके चांस बनते हैं जीतने के और कितने परसेंट चांस बनते हैं, ठीक है। पहली बात, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो किसी भी एनिमल फाइटिंग को प्रमोट नहीं करती है, ये सिर्फ information देने के लिए बनाई गई है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के मन में कंफ्यूजन रहता है कि क्या pitbul bear को मार सकता है या नहीं मार सकता। आपने यूट्यूब पे वीडियो बहुत देखी होंगी, लेकिन वो ओवरऑल बता दिया जाता है कि bear जीतेगा या pitbul जीतेगा। तो हम कंपेरिजन करते हैं फुल और कितने परसेंट चांस हैं किसी भी एनिमल के जीतने के। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले pitbul की बात करते हैं। तो जहां हम pitbul का नाम सुनते हैं, हमारे दिमाग में एक ऐसा डॉग आता है जो डेंजरस है, ठीक है, एकदम डेडली है, वो बना ही मारने के लिए है, ठीक है। वर्ल्ड की जितनी भी कंट्री हैं उनमें से इकतालीस देशों में pitbul बैन है। उसके अटैकिंग केस देखें तो रिसेंटली के 2015 में खाली अमेरिका में dog attack जितने भी हुए उनमें से 28 लोगों की मौत हुई, जिसके अटैकिंग का कारण था pitbul. जिस pitbul ने अटैक किया तो 28 लोग मर गए अमेरिका में। तो आप सोच सकते हो कितना ज़्यादा डेंजरस डॉग ब्रीड है, कितना ज़्यादा एग्रेसिव है, ठीक है। लेकिन हर एक चीज़ के दो पहलू होते हैं, एक अच्छा होता है एक बुरा। तो pitbul का जो अच्छा पहलू है वो ये है कि pitbul अपने ओनर के प्रति इतना ज़्यादा लॉयल है, यदि आप इसको सही तरीके से ट्रेंड करके रखते हो तो आपके लिए मरने को भी तैयार है। दूसरी तरफ आता है bear. Bear जो एक वाइल्ड एनिमल है, ठीक है, ज़्यादा वो एक साई नेचर के होते हैं, ज़्यादा वो अपना एग्रेसिवनेस नहीं दिखाते, ठीक है। वो नॉर्मली जो शिकार करते हैं वो भी ज़्यादातर फिश का शिकार करते हैं, उनको मछली खाना ज़्यादा पसंद होता है। लेकिन यदि वो एग्रेसिव मोड पे आ जाए, जब उनको समझ में आ जाए कि मुझे एग्रेशन दिखाना है, फाइट करनी है, तो टाइगर और लायन जैसे एनिमल से भी भिड़ जाते हैं, उनको भी मारने की क्षमता रखते हैं। अब यदि ये दोनों एनिमल आमने सामने हो जाएं तो कौन जीतेगा? पहली बात, ऐसी सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा रेयर होती है, फिर भी हम कंपैरिजन कर लेते हैं कि यदि ऐसा होता है तो कौन जीतेगा। तो सबसे पहले हम इनके ओवरऑल जो बॉडी स्ट्रक्चर है, इनकी जो बाइट फोर्स है, उनकी बात कर लेते हैं। तो जो pitbul है उसका जो साइज है वो कॉम्पैक्ट साइज का आता है। मैं बात कर रहा हूँ ए पी बी टी यानी अमेरिकन pitbull टेरियर की। एक कॉम्पैक्ट साइज का डॉग है, बॉडी वेट उसका 38 केजी परफेक्ट माना जाता है। जो डबल एक्सल साइज के pitbul होते हैं उनका बॉडी वेट ज़्यादा चला जाता है, आ, उनका बॉडी वेट 60 या 65 केजी तक भी चला जाता है। अब बाइट फोर्स की अगर हम बात करें तो जो ए पी बी टी है अमेरिकन pitbull टेरियर, उसकी बाइट फोर्स 235 पी एस आई मानी गई है, ठीक है। दूसरी तरफ आता है bear. Bear जो एक लार्ज एनिमल है, एक लायन से भी बड़ा जानवर है, ठीक है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, बहुत ही पावरफुल है, बहुत ही भारी भरकम होता है। उसकी बाइट फोर्स की बात करें तो 1200 पी एस आई उसकी बाइट फोर्स है। आप इमेजिन कीजिए 1200 पी एस आई बहुत होता है, लायन से भी डबल उसकी बाइट फोर्स है।
अब ये दोनों जानवर आपस में भिड़ जाएं तो जो bear है उसके 90 परसेंट चांस है जीतने के, pitbull के हैं 10 परसेंट। अब वो मैं क्यों बोल रहा हूँ उसके बारे में आप समझो कि bear बहुत बड़ा एनिमल है, उसकी बाइट फोर्स इतनी ज़्यादा है, यदि bear किसी pitbull को पकड़ लेगा तो नहीं छोड़ेगा, उसको एक झटके में मार देगा, ठीक है। pitbull attack करने की कोशिश भी करता है तो कैसे करेगा, क्योंकि bear के जो बाल हैं वो इतने बड़े हैं, pitbull के केनाइन टीथ इतने बड़े नहीं होते कि वो bear के खाल तक पहुंच सकें, ठीक है। दूसरी बात है bear के जो नेल्स होते हैं वो काफ़ी बड़े होते हैं, केनाइन टीथ बहुत बड़े होते हैं, तो pitbull को मार सकता है bear ईजिली। अब टेन परसेंट मैंने क्यों बोला उसके बारे में समझते हैं। जो bear जो होता है वो एक शाही नेचर का होता है, ठीक है, थोड़े शर्मीले नेचर का। पहली बात तो वो फाइटिंग करने आएगा नहीं, यदि pitbull उसको चुनौती भी दे रहा है तो भी वो नहीं आएगा। फिर भी यदि वो आता है तो उसे फाइट करने की कोशिश करेगा तो pitbull का जो एनर्जी लेवल है वो bear से कहीं ज़्यादा है। अगर मान लो bear उसको पकड़ने की कोशिश करता है तो pitbull छूट के उसके ऊपर कूद जाएगा, उसके गर्दन को पकड़ने की कोशिश करेगा, ठीक है, उसको बहुत ज़्यादा टॉर्चर कर देगा। और टॉर्चर ज़्यादा bear सहन नहीं कर पाता। यदि bear को टॉर्चर किए जा रहा है किए जा रहा है, या तो उसको मारने की कोशिश करता है और जब लगता है कि वो नहीं मार पाता है तो वो छोड़ के चला जाएगा। तो उस सिचुएशन में pitbull बच सकता है। अब दूसरी बात आती है, हम हिस्ट्री की बात करते हैं, pitbull की हिस्ट्री की। तो pitbull जो थे वो बने ही bear बेटिंग, बुल बेटिंग जैसे गेमों के लिए थे। एक बड़ा बाड़ा होता था, उसके अंदर भालू को या बुल को छोड़ दिया जाता था और खूब सारे pitbull छोड़ दिए जाते थे, जो pitbull उनको टॉर्चर करते थे, उनको मार गिराते थे, ठीक है। लेकिन मैंने जैसे बोला खूब सारे pitbull छोड़ दिए जाते थे। यदि आपके पास पाँच छः pitbull है और उनकी जो परवरिश है, उनकी जो ओवरऑल जो उनकी ग्रूमिंग है वो आपने इस तरीके से की है कि वो आगे जाके हर एक एनिमल से फाइट कर सके, तो इजीली पाँच छः pitbull bear को मार देंगे, वो कोई बड़ी बात नहीं होगी उनके लिए। अब एक सिचुएशन और बनती है, डबल एक्सेल साइज के pitbull, वो यदि आपके पास तीन डॉग भी हैं तो सफिशिएंट है एक bear को मारने के लिए, क्योंकि pitbull का एक प्लस पॉइंट ये है कि उसको पेन ज़्यादा फील नहीं होता। यदि bear उन पर अटैक भी करेगा तो नॉर्मल डॉग की तरह वो दर्द से चिल्लाएंगे नहीं या भागेंगे नहीं, ठीक है, वो उस चीज़ को फाइट करेंगे, उसको फेस करेंगे, उसको लड़ने की कोशिश करेंगे। तो यदि डबल एक्सेल साइज के pitbull हैं तो वो तीन सफिशिएंट है एक बड़े, एक एकदम पूरे फुल ग्रोथ वाले bear को मारने के लिए जो फुल एनर्जी से भरा हो। अब ऐसी सिचुएशन इंडिया में तो पॉसिबल ही नहीं है कि बन जाए, क्योंकि इंडिया में जहाँ bear है वो ज़्यादातर जू के अंदर है और जिन लोगों के पास pitbull है वो या तो बहुत ही ज़्यादा फ्रेंडली है, ठीक है, जो घर में बहुत ही अच्छे से रहते हैं, ठीक है, हर किसी से फाइट नहीं करना चाहते, या इस, इस तरीके से pitbull बने हैं जो बने ही फाइटिंग के लिए हैं, क्योंकि डॉग फाइट होती है इंडिया में, गलत है वो, इनलीगल है, फिर भी यदि वो इतने एग्रेसिव हो चुके हैं तो लोग ज़्यादातर उनको बांध के रखते हैं।
बट हम फॉरेन की बात करें तो लोगों का घर कई कई हिमालय मतलब पहाड़ों में होते हैं, हिमालय नहीं पहाड़ों के अंदर होते हैं। तो पहाड़ों के अंदर जब उनके घर होते हैं तो वहाँ पे वाइल्ड एनिमल का या लेपर्ड, बियर, इनका खतरा बना रहता है। तो वो लोग अपनी सेफ्टी के लिए pitbull, Cane Corso, Dogo Argentino जैसे डॉग रखते हैं। तो यदि उनके एरिए में, pitbull के एरिए में कोई बियर, लेपर्ड आने की कोशिश भी करता है तो pitbull ईजिली उनको मार देता है। ठीक है, अब आपका डाउट क्लियर हो चुका होगा। मैं फिर बता रहा हूँ, ये वीडियो किसी भी एनिमल फाइटिंग को प्रमोट नहीं कर रही है, ये खाली इन्फॉर्मेशन देने के लिए बनाई जा रही है। अब अगर डबल एक्सएल साइज के pitbull है और वो आपने उनको अच्छे से रखा है, एनिमल से आ, सेफ्टी देने के लिए अच्छे से उनको ग्रूम किया है, ट्रेंड किया है, तो यकीन मानिए फिर चाहे बियर आ जाए, चाहे लेपर्ड आ जाए, चाहे लायन आ जाए, ठीक है, वो pitbull उसको फेस करेगा और उसको मारने की भी क्षमता रखते हैं। जो डबल एक्सएल साइज के फुल ग्रोथ वाले pitbull हैं वो। जो एपीबीटी है, अमेरिकन pitbull टेरियर है, वो एक फाइटिंग डॉग है, तो वहाँ आपको जो pitbull वो थोड़े ज़्यादा रखने पड़ेंगे। जैसे पाँच से छः pitbull हैं तो वो आराम से बियर को मार देंगे, क्योंकि बियर एक वाइल्ड एनिमल है। वाइल्ड एनिमल होने का मतलब ये है कि उसको जंगल के तौर तरीके मालूम है कैसे जीना है, अपने आप को कैसे सेफ रखना है, दूसरे को कैसे मारना है। और जो हम डॉग घर में रखते हैं वो पूरा हम पे डिपेंड होता है, तो इसलिए हम उसे ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो एक वाइल्ड एनिमल से फाइट कर सके। हाँ, अगर आप उसको उस तरीके से ट्रेंड करते हो, ठीक है, उसको हर चीज़ से मालूम करवाते हो कि ये बियर है, ये लायन है, ठीक है, उनको आप समझाते हो किस तरीके से फाइट करनी है, तब कहीं जाके pitbull इस काबिल बनता है कि वो उस चीज़ को फेस कर सके, फिर चाहे बियर हो चाहे लायन हो, वो आपकी सेफ्टी करेगा। और कोई डाउट होता है, कोई कन्फ्यूजन होता है किसी भी चीज़ से रिलेटेड, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं।